एक बात तो पक्किए बचों, देखें, सलेक्शन उनका नहीं होता जो बस पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, बस पढ़े जा रहे हैं, सलेक्शन उनका होता है, जिनको पता है कि most important chapters कितने हैं, most important topic कौन से हैं, most important question कौन से हैं, question आते कहां से हैं, किन question कि हमें practice करनी चा जा हुआ है तो हमें एक प्रॉपर स्टेड़ी के थूँ आगे बढ़ना पड़ेगा जिससे कि हम एक ऐसी स्टेड़ी बना सकें जिसे कि क्या होना चाहिए कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने बाकी स्टेड़ी क्या होने वाली है उस पर बाते करेंगे बने रहे है इस चैनल पर और हाँ वीडियो पसंद आए और इसी तर के इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहिए आपको नीट और MST CT की तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करिए ठीक है सुनिए बच्चो द्यान से मैं यह कहता हूं कि सबसे इंपॉर्टिंट फैक्टर क्या होता है हमारे किसी भी स्टरजी में बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं बस पढ़ने लगते हैं हमा कभी दिवाल से टेक लेकर के लोस को ले लिया गोद में फिर उसके उपर बुक ले करके फिर लेट गए फिर उपर बुक आ गई सर ऐसे पढ़ाई नहीं होती पहली चीज तो तुम सीख लो कि पढ़ना जो है वो एक ब्रेन की फंक्शनिंग है और ब्रेन जो होता एक प्रॉपर स्टेज में ही वो काम कर अब कॉलेज में या फिर क्लासस में क्यों पढ़ाए क्योंकि पोजीशन है ना एक पोजीशन में बैड़ कर आप पड़ते91 अब दिवाल पर टेक ले लो फिर क्या पढ़ाई होती है नहीं होती है यह आपको भी पता है तो जिस कंडीशन में हमारा ब्रेन है ना सेट हुआ है उसी कंडीशन में पढ़ना चाहिए पहली चीज तो यह याद रखना है आपको तो जब भी आप पढ़ें आपके में पास में और टेबल होनी चाहिए ठीक है उसी पोजीशन में आप पढ़ें ठीक है अब सुनिए ज़रा ध्यान से कि हम जब पढ़ रहे हैं सर तो कितने आर्स पढ़ें कितने आर्स का टेबल बनाएं जिससे की सारी सारी सब्जेक्ट हो जाए हमारे रिवीजन हो जाए बाक कम से कम छे से साथ घंटे की स्लिप भी ले सकते हैं सो भी सकते कोई दिक्कत नहीं कैसे मैं बताता हूं सुनिए सपोज करिए बच्चों आप अपने बना लिजीए मैं आपको एक देता हूं सुनिए सपोस करिए आप 7 एम से लेकर के 10 एम तक पढ़ते हैं तो यह फिर तीन बज़े से एक नैप लो एक डिएड़ गंटे का नैप लो छोटा सा फिर उसके बाद उठो थोड़ा फ्रेस हो जाओ गुमो फिरो पैरेंट से मिलो फिर उसके बाद फिर नाइन पीम को अराम से खाना हो ना खाओ गाने उन्हें सुनो थोड़ा इदर उदर के मैच मत देखना अगर उपन कर लिया तो फिर तो समझो टाइम गया और तुमारे मोबाइल में जो जीओ का है न एप उसे पहले तुम डिलेट करो एक्जाम तुमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है पहले मैच नही है तुम अपनी लाइफ में क्या कर रह crawl रहे है उसे पस मजसे ले रहे है प्ले यह मजह कभी खराब नहीं होता थैह यह मजह कभी खतम भी नहीं होता है याद अध्य होदकिधा मझे मंग सब्साइब नहीं कह रोगा यह रहाई हो जो नहीं सुनीं हागे अगे पिंध नहीं फ्यम के बाद एक घंटी आप खाना फीना और पॉसिबल हो तो इवनिंग में जब साम को आप डिनर करें तो उसमें चावल लगबग ना खाएं बस एक महिने के लिए जब तक आपका एक्जाम चला है तब तक चावल ना खाएं क्योंकि राइस जो होता है बच्छो राइस खाने को आप नीद बड़ी अच्छी आती है क्यों बड़ी अब राइस लबर बोलें तो जिंदा रहें जिंदा रहें गें इस चीज़ को करवो इड्रेट का मेटाबॉलिजम है तो सुनी ज़ाफ द्यान से 10 गंटे इसके बाद आप अराम से सो लगब 1130 तक आपको नीद आहिए जाएगी ठीक है आराम से पूरे दिन तुम्हारा बीस गंटे सब्सक्राइब लेकर की चार गंटे का क्लास हो गया बहुत है ठीक है अब दूसरी चीज़े मुस्ट इंपर्टन चैप्टर और टॉपिक्स याद रखना हर एक सब्जेक्ट फिजिक्स चैप्टर पढ़ने में तुम टाइम वेस्ट कर दोगी अपना तो ज्यादा बेटर क्या है सब्सक्राइब चैप्टर को पहले अगर यह यह आपको confirm हो जाता कि यह आपने कर लिये हैं, अगर आपको पास time बचता है, उसके बाद आप least important chapter को complete करें, अगर आपके पास time नहीं है, तो सबसे पहले focus करें most important chapter से, जहां से most of the question पूछे जाते हैं, बालू जी का कौन सा chapter है, वो most important chapter मैंने already दे दिया आपको वीडियो, वी रिवाइस करना चाहते हैं, पहले चीज तो बुक से पढ़िए जो आपके teacher में आपको पढ़ाया है, ठीक है, जो आपके teacher में आपको पढ़ाया है, notes अगर आपके पास हैं, आपको दिये गए हैं, तो पहले notes से पढ़िए, क्योंकि उन्हीं notes को पढ़कर कि आपने exam दिया ह ठीक है, तो वो चीजे जादा होंगी, जादी अच्छा से revise होंगी आपको, ठीक है, और फिर भी नहीं समय में आता है, तो one shot देखिए बच्छों, ठीक है, one shot देखिए, one shot आप देखिए, और ऐसा one shot देखिए, जो लगबग 2-3 घंटे का ही हो, इससे जादे का नहीं हो, न यहां पर पढ़ ले रहा है, chemistry, यहां पर पढ़ रहा है क्या, biology, है ना, तीनो subject पढ़िए, और जब यह तीनो subject आप पढ़ रहे हों, तो कोसिस करिए, इन में theory भी solve करे, साथी साथ mcqs भी, ठीक है, theory के साथ mcqs भी solve करिए, और daily का तुम्हें mcqs मैं बताओं कितना solve करन है बच्चों, mcqs कितना, biology के आपको 100 mcqs all करने है, physics के at least 50 mcqs all करने, chemistry के at least 50 mcqs all करने, यह चीज़ तुम्हें याद रखने है, क्योंकि पता है, biology की ज्यादा क्यों करने है, क्योंकि 50% syllabus ही आपका biology का है, that's why मैं बोल ला हूँ, और सुनिए बच्चों घ्यान से, यह तो जब हम आपको इस chapter पढ़ रहे है, suppose करिए 7 to 10 आपने पढ़ा, 3 गंटे में chapter में पढ़ लिया, तो 3 गंटे को कैसे divide करना, मैं यह कह रहा हूँ, कि 1.5 गंटे, 2 गंटे में आपका chapter हो जाएगा, ठीक है, बड़ यह से बड़ा chapter, उसको revise करने के बाद, उसी time, ठीक है, उ reproduction की unit होगा, reproduction in lower and higher plant, reproduction in lower and higher animal, इसके पहले, एक chapter का होना, reproduction in plant का, फिर reproduction in animal का, फिर दोनों का एक साथ कर ले, बहुत easy हो जागा, revise भी हो जाएगा, फिर उसके बाद whole syllabus का, ठीक है, फिर whole syllabus का आप कर सकते हैं, अगर आपने यह strategy रखी, तो definitely, अभी बहुत जादा time नहीं, मैं कह करता हूँ, हर एक subject का important chapter कितना लोग अब, सिर्फ 10, तो near about आपको 30 chapter ही revise करने, 15 days में, हो जाएगा सर, बहुत easy है, फिर भी अगर कोई बैलो जी का important topic है, जो आपको समझ में नहीं आता, कोई important chapter है, समझ में नहीं आता, comment section में लिखे है, मैं इस particular topic पर वीडियो बना कर आपको provide कर दूँगा, बाकि मिलते हैं आप से next video में, एक नई information के साथ, तब तक के लिए, जय हैं